तो सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और अध्याय पांच में आगे बढ़ते हुए अब हम करेंगे उदाहरण चार। तो उदाहरण चार में हमें एक एपी दी गई है इक्कीस, अठारह और पंद्रह डैश डैश डैश, और इसका कौन सा पद माइनस इक्यासी है ये हमसे पूछा गया है। साथ ही क्या इस एपी का कोई पद शून्य है ये भी पूछा गया है, कारण के साथ उत्तर देना है। तो सवाल बहुत ही अच्छा है, बस ध्यान से देखना। देखो, अगर ये सवाल एग्जाम में आता है तो सबसे पहले हमें क्या लिखना होता है, जो हमें दिया गया है। ठीक है, क्या दिया गया है, एक एपी दी गई है ना, तो हम लिखेंगे यहाँ पे दी गई एपी। ठीक है, कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ, अच्छे से ये सवाल सीखना है। दी गई एपी, एपी का मतलब होता है Arithmetic progression. तो जो एपी दी गई है वो हम नीचे लिख लेंगे। बताइए कौन सी दी गई है, ये है इक्कीस, अठारह, पंद्रह। तो यहां पे हम लिख लेंगे इक्कीस, अठारह, पंद्रह और इसके बाद हम डैश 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 लगा देंगे। ठीक है, अब जैसे ही हमें समांतर श्रेणी दिख जाए तो हम इसका प्रथम पद और सार्वंतर निकाल लेते हैं। तो यहां पे हम तुरंत में लिखेंगे प्रथम पद। ठीक है, और प्रथम पद होता है ए बराबर जो पहले नंबर पे दिया हो किसी भी एपी में वो प्रथम पद यानी इक्कीस है। इसके बाद अब हम निकालेंगे सार्वंतर, तो यहां पे हम लिख लेंगे सार्वंतर। इतना कर लोगे ना तो बताओ सार्वंतर कैसे निकालोगे, दूसरे नंबर के पद में से पहले नंबर का पद घटा देना, यानी कि अठारह में से हम घटाएंगे किसको, इक्कीस को घटाएंगे। कितना बचा, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, यानी तीन बचेगा, माइनस का तीन जो है वो बच जाएगा। अब ये हो गया इतना, केवल एपी से हमने इतना कर लिया। ठीक है, अब इन्होंने पूछा है कि कौन सा पद माइनस इक्यासी होगा। ठीक है, तो अब हमें पता तो है नहीं, तो हम लिखेंगे प्रश्नानुसार, यानी हमने वापस से प्रश्न पढ़ा है तो हम यहां पे लिखेंगे प्रश्नानुसार। ठीक है, उसके बाद प्रश्नानुसार के बाद इन्होंने पूछा है कौन सा पद माइनस इक्यासी होगा। अब मैं आपको बता दूं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, कोई भी एपी है उसका पहला पद ए वन होता है, दूसरा पद ए टू होता है, तीसरा पद ए थ्री होता है, इसी तरीके से चौथा पद ए फोर होता है, पांचवा पद ए फाइव होता है, छठवां पद ए सिक्स होता है, सातवां पद ए सेवन होता है, और ऐसे बढ़ते जाएगा आठवां पद, ये देखो ए एट होता है। अब ये हमने लिख दिया। अगर मैं आपसे कहूं कि इस समांतर श्रेणी का पांचवा पद बयासी है। या एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए, जैसे इसी का देखिए, मैं आपसे कह दूं कि इस एपी का तीसरा पद पंद्रह है, तो आप ऐसे लिखोगे तीसरा पद कितना है पंद्रह। देखो वन टू थ्री, तीसरे नंबर पे क्या लिखा है, तीसरा पद क्या है पंद्रह है। पैटर्न समझो अच्छे से। तो अगर मैं आपसे कह दूं कि इस समांतर श्रेणी का तीसरा पद पंद्रह है तो ऐसे ही लिखोगे। अगर मैं आपसे कह दूं कि इस समांतर श्रेणी का पांचवा पद मान लीजिए बाईस है, या फिर कुछ और मान लीजिए, मान लीजिए थोड़ा समझने के लिए सौ है, तो आप ऐसे ही लिखोगे ना कि पांचवा पद क्या है सौ है। उसी तरीके से इन्होंने पूछा है कि कौन सा पद माइनस इक्यासी है। अब इन्होंने ये नहीं बताया कि पांचवा पद, छठवां पद, आठवां पद, ऐसे कुछ नहीं बताया। इन्होंने पूछा है कि कौन सा पद माइनस इक्यासी है, तो अपन कहेंगे कि एन वा पद माइनस इक्यासी है। जब ऐसे पूछे कि कौन सा पद, तो एन वा पद लिख सकते हैं, और कितना है माइनस इक्यासी है। अगर इन्होंने कहा होता कि तीसरा पद, जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि तीसरा पद कितना है पंद्रह है, तो ए थ्री बराबर पंद्रह लिख सकते हो। दूसरा पद अठारह है तो ए टू बराबर अठारह लिख सकते हो। उसी तरीके से इन्होंने कहा कि कौन सा पद माइनस इक्यासी है, तो जब कौन सा शब्द आ जाए तो ए एन बराबर, यानी माना एन वा पद माइनस इक्यासी है। तो हम लिखेंगे प्रश्नानुसार माना एन वा पद क्या है बताओ, माना एन वा पद माइनस इक्यासी है। अब एन वा पद का फॉर्मूला क्या होता है ए एन, और एन वा पद हम ए एन लिख सकते हैं, जैसे तीसरा पद ए थ्री, चौथा पद ए फोर, उसी तरीके से एन वा पद ए एन, और है कितना ये माइनस इक्यासी, तो माइनस इक्यासी लिख दिया। अब जो एन वा पद होता है ना, एनवे पद का सूत्र क्या होता है, तो एनवे पद का सूत्र याद रखना, ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. ये ए एन की जगह पे हम लिख सकते हैं इतना, A plus N minus one into D, तो रख देते हैं ए एन की जगह पे A plus N minus one into D, A N की जगह पे रख देना, बराबर है तो बराबर लगा देना। फिर क्या है माइनस इक्यासी, तो माइनस इक्यासी लिख देना, ठीक है, बन जाएगा। अब ए और डी का मान पता है तो एन का मान पता चल जाएगा, तो कौन सा पद इक्यासी होगा वो पता चल जाएगा। तो चलो ए का मान कितना है इक्कीस, तो ए की जगह पे कितना रख दो इक्कीस, प्लस है तो प्लस लगा दो।
एन का मान ज्ञात करना है कि कौन सा पद होगा, तो एन माइनस वन ज्यों का त्यों, और डी का मान कितना है देखो माइनस तीन, तो यहाँ पे रख दो माइनस तीन, और बराबर है तो बराबर, और माइनस इक्यासी है तो माइनस इक्यासी, ठीक है। तो ये लिख लिया। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि 21 का जो संख्या है इसका पक्षांतर इस तरफ करना है, तो ये बचेगा। इसका पक्षांतर करना है तो अगले स्टेप में इसे नहीं लिखेंगे, इनको लिखेंगे। तो n माइनस वन और माइनस तीन, इन दोनों को लिख लिया, और बराबर के बाद जो लिखा है उसको लिख लिया, यानी माइनस का इक्यासी लिख लिया, यानी यहां से लेके पूरा यहां तक लिख लिया। उसके बाद ये जो 21 है इसमें कोई भी चिन्ह नहीं था तो ये प्लस का है, और प्लस का 21 इस तरफ आ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। अब ये दोनों माइनस के हैं तो अगले स्टेप में इन्हें जोड़ लेंगे, इसको ज्यों का त्यों लिखेंगे तो n माइनस वन और माइनस तीन, और देखो 21 और इक्यासी को जोड़ो तो एक और एक इकाई अंक इकाई अंक में जुड़ेगा तो एक और एक दो हो जाएगा, और आठ और दो दस हो जाएगा, और माइनस है दोनों तो दोनों का माइनस चिन्ह ही आएगा। यहाँ पे माइनस माइनस प्लस मत कर देना क्योंकि ये जोड़ना है, गुणा थोड़ी है, तो ये माइनस ही रहेगा। अब इसके बाद ये माइनस का तीन एन माइनस वन के साथ गुणा में है, क्योंकि कोई भी चिन्ह नहीं है तो गुणा ही होगा, और कोष्टक भी है तो भी प्रूफ है कि ये गुणा ही है, तो माइनस का जो तीन है वो बटे में आ जाएगा। तो एन माइनस वन बराबर कितना हो जाएगा, माइनस एक सौ दो और बटे में माइनस का तीन। देखो ऊपर का माइनस और नीचे का माइनस कट जाएगा। अब तीन से एक सौ दो कट रहे हैं तो काट दो, देखो तीन एकम तीन, पहले दस काटो, तीन तिरका नौ, तो दस में से नौ चले गए तीन बार में, तो एक बचा, हो गए बारह, तो तीन चौके बारह, यानी एन माइनस वन बराबर कितना हो गया, चौंतीस हो गया। अब ये जो माइनस का एक है इस तरफ लेके आ जाओ तो एन बराबर हो जाएगा चौंतीस। एन अकेला छोड़ो, माइनस का एक मत लिखो इस तरफ क्योंकि उसको इस तरफ आना है, तो माइनस का एक इस तरफ हो गया तो किसका हो गया, प्लस का एक। तो एन बराबर चौंतीस और एक कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। तो अतः पैंतीसवां पद जो है वो इक्यासी होगा माइनस का। तो लिखेंगे कि अतः पैंतीसवां पद, पैंतीसवां पद माइनस इक्यासी होगा। बन जाएगा ना आप, ठीक है। अच्छे से कर लेना इस सवाल को, बाकी जो भी दिक्कत हो कमेंट में बताना जरूर, ठीक है। अगर कोई डाउट रह गया हो तो बता देना। बाकी आप इसको अच्छे से, अरे अभी तो और रह गया, इसमें लिखा है साथ ही क्या इस एपी का कोई पद शून्य है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि अगर कोई पद शून्य होगा तो हम लिखेंगे यदि इस एपी का कोई पद कोई पद क्या होगा, शून्य हो तो शून्य होगा, यदि शून्य होगा, इतना लिखो कि यदि इस एपी का कोई पद शून्य होगा तो मान लेते हैं कि एनवा पद होगा। ठीक है, मान लेते हैं कि एनवा पद शून्य होगा, क्योंकि हमें पता नहीं है कि कौन सा पद होगा। तो फिर से वही हम मान लेते हैं कि मान लेते हैं कि हम मान लेते हैं कि यहाँ पे लिखेंगे एनवा पद, एनवा पद क्या होगा, शून्य होगा। ठीक है, ये मानना पड़ेगा हमें कि एन बा पद शून्य होगा। तो जब एन बा पद शून्य होगा तो ए एन बराबर क्या लिख सकते हैं, जीरो। लेकिन ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, मैंने आपको बताया था, ये देखिए ये है फॉर्मूला ए एन का, याद कर लो इसको, A plus N minus one into D. तो ए एन के नीचे हम लिखेंगे A plus N minus one into D और बराबर कितना, जीरो। अब ए और डी का मान रख देंगे तो एन का मान मिल जाएगा। तो ए का मान कितना है, ऊपर जाके देखो, ये देखो ए का मान इक्यासी है और डी का मान माइनस तीन है। तो ए की जगह पे हम रख देंगे माइनस का आ, कितना है, इक्कीस है, माइन नहीं इक्कीस है प्रथम पद, तो इक्कीस रखेंगे और सार्वंतर माइनस डी है तो प्लस एन माइनस वन और सार्वंतर माइनस डी जो है माइनस तीन है और बराबर कितना है, जीरो। अब इक्कीस का पक्षांतर करेंगे तो एन माइनस वन और माइनस तीन, तो देखो जीरो तो है इस तरफ, तो इक्कीस प्लस का है तो सीधा माइनस का आ जाएगा, यानी इक्कीस यहाँ पे कोई भी चिन्ह नहीं है तो प्लस का था, इस तरफ लेके आ गए तो माइनस का हो गया। अब यहाँ पे सॉल्व कर देते हैं या आगे बढ़ते हैं। ये देखिए नेक्स्ट पेज पे ये गुणा में तीन है, ये बटे में आ जाएगा तो एन माइनस वन बराबर हो जाएगा माइनस इक्कीस और बटे माइनस तीन, तो माइनस से माइनस ऊपर नीचे का कट जाएगा, तीन एकम तीन और तीस सात इक्कीस, सात बार में कटेगा। तो अगले स्टेप में लिखेंगे कि एन माइनस वन बराबर कितना हो जाएगा, सात। फिर ये ऋण का एक इस तरफ आ जाएगा, तो अब कोष्टक लगाने की ज़रूरत नहीं है, एन बराबर सात माइनस एक इस तरफ आ गया तो प्लस एक, और सात और एक कितना हो गया, आठ। ठीक है, तो ये जो है एन का मान आ गया। तो हम लिख सकते हैं कि अतः आठवां पद शून्य होगा, अतः आठवां पद शून्य होगा। तो उम्मीद है कि आपको ये सवाल अच्छे से समझ आ गया होगा। अब इसके बाद हम उदाहरण पाँच करेंगे, उसके पहले आप अच्छे से इसे नोट कर लो। तो यहाँ से है ये सवाल, चलिए यहाँ से लिख लीजिए। इसके बाद यहाँ पे, फिर इसके बाद ये, और फिर यहाँ पे, फिर थोड़ा सा यहाँ पे भी है, इसको भी लिख लो। तो इस सवाल को अच्छे से कर लो। अब हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे उदाहरण पाँच। बाकी आप प्लेलिस्ट ज़रूर फॉलो करिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है प्लेलिस्ट की, या फिर यहाँ पे लगा दूंगा एंड स्क्रीन पे, तो यहाँ क्लिक करके सीधा प्लेलिस्ट पे पहुँच जाओगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.